Hi friends, welcome to the Tech SG. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, कल एक Redmi Note 7 Pro में एक नया अपडेट आया। तो इस अपडेट में आपको क्या क्या नए फीचर्स मिलते हैं और कंपनी ने क्या क्या बग्स फिक्स किए इस अपडेट में, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि मैं जब भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो फ्रेंड, फटाफट वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले तो हम
सेटिंग में जाते हैं, अबाउट फोन, सिस्टम अपडेट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं MIUI version 10.3.7.0 stable update है और ये अपडेट हमें 297 MB का मिलता है। यहाँ पर हम 3 डॉट पे क्लिक करते हैं, व्हाट्स न्यू। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अदर लिखा है, ऑप्टिमाइज सिस्टम परफॉर्मेंस। सेकंड यहाँ पर आप देख सकते हैं improved system security and stability. तो यहाँ पर दो ही लाइन लिखे हुए है, उसके आगे कुछ लिखा नहीं है, तो आपको मतलब डिटेल में पता नहीं चलेगा कि इसमें आपको क्या क्या नए फीचर्स मिले या आप बोल सकते हैं क्या क्या बग्स फिक्स किए। तो यहाँ पर मैंने कुछ पर्सनली ढूंढा है, मतलब क्या क्या फीचर्स आए, तो मैं आपको बता देता हूँ फटाफट। तो सबसे पहले मैंने एक नोटिस किया, अब अगर आप कैमरा में जाते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेडिकेटेड एक ऑप्शन आ गया 48 मेगापिक्सल का। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट स्विच हो सकते हैं 48 मेगापिक्सल पे और फोटो खींच सकते हैं, या आप जा सकते हो प्रो मोड में। तो यहाँ पर प्रो मोड है, तो फिर यहाँ से आप 48 मेगापिक्सल पे सिलेक्ट करके फोटो ले सकते हैं। पहले यहाँ पर इधर ऑप्शन था, आप फोटो में जाते हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ता था, फिर यहाँ पर आपसे यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का ऑप्शन आता था, तो यहाँ पर गायब कर दिया वो ऑप्शन। बात करते हैं और ऑप्शन कैमरे का ही, अगर आप सेटिंग में जाते हो, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जो कैमरा फ्रेम है वो यहाँ पर आप पहला ऑप्शन 4:3 और 16:9 ही आता था, तो यहाँ पर फुल स्क्रीन है, यहाँ पर अभी ऑप्शन आ गया है। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी मैं समझो फोटो निकालता हूँ तो फुल स्क्रीन फोटो आ जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, मतलब एक टाइप ये फोटो क्रॉप कर लेता है, पर दिखने में काफ़ी सही दिखता है फुल स्क्रीन फोटो। और हम क्या क्या फीचर्स मिले बात करते हैं, तो यहाँ पर हम जाते हैं सेटिंग में, अबाउट फोन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल उन्होंने अपडेटेड कर दिया है। आप देख सकते हैं 2009 501, तो मई का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल यहाँ पर अपडेट हो गया Redmi Note 7 Pro में। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, Redmi ध्यान दे रहा है। और बात करते हैं हमें क्या क्या नए फीचर्स मिलते हैं, तो वो वापस आपको सेटिंग में जाना है, डिस्प्ले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डार्क मोड ऑप्शन आ गया। अगर आप इसको अनेबल कर देते तो आपका पूरा का पूरा जो मतलब ब्लैक हो जाएगा, काफ़ी सही दिखता है। अगर आपको मतलब डार्क मोड पसंद है तो आप ये ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई थीम इंस्टॉल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पैनल भी यहाँ पर डार्क हो गया है, जो कि दिखने में काफ़ी सही होता है। और इसके कुछ स्टॉक एप्लीकेशन है, जैसे कि आप देख सकते हैं क्लॉक, तो ये भी डार्क ब्लैक में हो गए। हम बात करते हैं कैलकुलेटर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डार्क ब्लैक में हो गए। तो दिखने में काफ़ी सही दिखता है। अगर आप रात के टाइम मोबाइल यूज़ करते ज़्यादा तो और भी सही बात है। फिलहाल मैं इसको ऑफ ही कर देता हूँ, मुझे नॉर्मली पसंद। यही कुछ नए फीचर्स मिले मुझे इस अपडेट में। अगर आपको कुछ नया दिखता है इस अपडेट में आपको मिला है तो ज़रूर कमेंट में बता देना कि आपको कौन सा फीचर्स नया दिखा है, तो मुझे समझ में आ जाएगा कि मतलब और आप हमें क्या क्या मिल गया है इस अपडेट में। तो बस फ्रेंड इतना इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इस वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।